सन्यासी बने स्वामी विविदीशानंद सद्भामना का संदेश देते हुए भारत वर्ष की यात्रा पर निकल जाते हैं और इसी यात्रा के दौरान माउंट अबू की खुबसूरत पहाड़ियों में 4 जून 1891 को इनकी मुलाकात खेतली के राजा अजीत सिंग से होती है अजीत सिंग इस युवा सन्यासी की विलक्षन बुद्धी से अत्यंत प्रभावित होते हैं और विविदी चानंद को खेतड़ी आने का निमंतर्ण देते हैं स्वामे जी आप एक साफा बांद लेजेगा वो आपकी राजपुताना की गर्मी और लू से बचाओ करेगा